लेकिन हमारे कश्मीरी पंडितों के साथ में क्या हुआ? कभी नहीं चर्चा हुई है। लेकिन आज आपको बता दें, जो भी कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं।
तो पर चर्चा
और ऐसा जैसे मीडिया वाले भी नहीं कर रहे हैं। कहाँ खो गए हो तुम लोग? बात कर रहे हो पर्चे की उत्तराखंड सही कर रहे हो उत्तराखंड वालों, तुमने सही समय पे डिसीजन लिया है, तुम भारत के लिए उदाहरण हो। और आने वाली विरासत में आज भारत के हर युवा उत्तराखंड वालों से सीखेंगे कि इन घुसपैठियों को जवाब ऐसी प्रकार देना होगा। पर्चे चिपकाना ही नहीं, इन्हें तो चिन्हित करके बाहर तक बाहर तक भेज के आना है। जो तारों के नीचे से घुस घुस के आए हैं ना, इन्हें तारों के ऊपर से दिया था इन्होंने, और उन नारों को याद करते हैं। इन्होंने नारा दिया था, हंस के लिया पाकिस्तान, लड़के लेंगे हिंदुस्तान। तुम्हारे बाप में किसी में दम हो तो आ जाओ, लड़के देख लेना एक बार कि हिंदुस्तान के शेर खड़े हैं। ये वो शेर खड़े हैं, तुम्हारे कितने मुगल और कितनों की कब्र खोद दी। हम उनके वीडियो देखा है तो इस पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है? चर्चा पर्चे पे कर रहे हो आप लोग। कहाँ जाते हो आप लोग?
अरे किसी को भगा दीजिएगा आप।
काहे की चर्चा?
किसी को भगाने का अधिकार है।
कश्मीर के समय मर गए थे क्या तुम लोग? कश्मीर के समय कितना नर नरसंहार हुआ था। आज बात करते हो उत्तराखंड की। ए, कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे, याद रखो बस। अगर देश के अंदर घुसपैठियों के पक्षधार बनोगे तो भगाए नहीं जाओगे और ना ही पर्चे छपवाए जाओगे। तुम लोगों को सीए कानून के तहत बाहर निकालने का
बातचीत करने का प्रयास करेंगे। जिस तरह से उत्तराखंड के उत्तरकाशी में मामला चल रहा है उसको कैसे देख पाते हैं आप?
बिल्कुल सही चल तो रहा है, क्या दिक्कत आ रही है वहां पर? ए, उस समय कहाँ मर गए थे सारे के सारे, जब कश्मीर के अंदर पर्चे तो पर्चे माइकों से चिल्ला चिल्ला कर चिल्ला कर बोले थे। क्या बोले थे मालूम है ना आपको? कि अपनी बहन बेटियों को छोड़ जाओ और यहां से काफिरों भाग जाओ। आज आज ये इन पर्चों पे चर्चा कर रहे हैं। उस समय क्यों नहीं चर्चाएं हुई थी जब भारत में कश्मीर का पंडित आज रोहिंग्याओं से भी बुरी हालत जी रहा है। रोहिंग्या देश के अंदर घुसपैठिया, उसके लिए वोट, आधार सारे सारे कार्य किए जा रहे हैं। लेकिन हमारे कश्मीरी पंडितों के साथ में क्या हुआ? कभी नहीं चर्चा हुई है। लेकिन आज आपको बता दें, जो भी कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं और ऐसा होना भी चाहिए। इसका कारण मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये हम भारत की संस्कृति के लोग हैं, हम वसुधैव कुटुंबकम के नारे के साथ में विश्व का कल्याण चाहते हैं। लेकिन ये देखना, ये एक शांति प्रिय है। ये देखिए, इसको कैमरे में दिखाइए। ये वसुधैव कुटुंबकम के लिए हमारे अतिथि को, अतिथि तो देवो भव होता है ना हमारी संस्कृति में।
ये भी ये ये वीडियो हमने देखा है, दर्शकों को भी हम
तो वीडियो देखा है तो इस पर चर्चा क्यों नहीं हो रही है? चर्चा पर्चे पे कर रहे हो आप लोग। कहाँ जाते हो आप लोग?
अरे किसी को भगा दीजिएगा आप।
काहे की चर्चा?
किसी को भगाने का अधिकार है।
कश्मीर के समय मर गए थे क्या तुम लोग? कश्मीर के समय कितना नर नरसंहार हुआ था। आज बात करते हो उत्तराखंड की।
कायदे में रहोगे तो फायदे में रहोगे, याद रखो बस। अगर देश के अंदर घुसपैठियों के पक्षधार बनोगे तो भगाए नहीं जाओगे और ना ही पर्चे छपवाए जाओगे। तुम लोगों को सीए कानून के तहत बाहर निकालने का काम करेंगे।
तो इसीलिए तो राहुल गांधी कहते हैं कि भारत में मुसलमान असहज महसूस करते हैं।
अरे रा, राहुल क्यों कहेगा? राहुल के बसाए और बिठाए हुए हैं ये रोहिंग्या, और आप बात कर रहे हो ये सब के सब राजनीतिक स्टंट के लिए इन्होंने बाहरी मुस्लिमों को हमारे देश के अंदर पनाह दी और उनसे अपने राजनीतिक फायदों के लिए बड़े बड़े नरसंहार बेटियों के साथ किया। आज तक किसी पे नहीं कोई बोलता। अरे बड़ी बड़ी चर्चाएं करते हो, बड़ी बड़ी चर्चाओं पे बात करना चाहते हो, बात करो अजमेर के ऊपर। अजमेर का चिश्ती कहता है कि लड़की चीज ही ऐसी है, लड़की चीज ही ऐसी है। ऐसी बातों पर चर्चाएं तुम जैसे मीडिया वाले भी नहीं कर रहे हैं। कहाँ खो गए हो तुम लोग? बात कर रहे हो पर्चे की, उत्तराखंड सही कर रहे हो उत्तराखंड वालों, तुमने सही समय पे डिसीजन लिया है, तुम भारत के लिए उदाहरण हो और आने वाली विरासत में आज भारत के हर युवा उत्तराखंड वालों से सीखेंगे कि इन घुसपैठियों को जवाब ऐसी प्रकार देना होगा। पर्चे चिपकाना ही नहीं, इन्हें तो चिन्हित करके बाहर तक, बाहर तक भेज के आना है। जो तारों के नीचे से घुस घुस के आए हैं ना, इन्हें तारों के ऊपर से फेंका जाएगा। ये याद रखें, भारत की भूमि सनातन संस्कृति की ओर है। अतिथि देवो भवा के नारे के साथ जीते हैं, लेकिन ये लोग क्या करते हैं, क्या करते हैं? हमारी बेटियों को लव जिहाद में फंसा रहे हैं। तब क्यों नहीं कोई आज तक महापंचायतें हो रही हैं इनकी? जब देश में बंटवारा हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, कितनों ने पंचायतें करी? केवल बंटवारे के लिए पंचायत करने वाले लोग हैं ये। और आप किसकी बात करते हो? असदुद्दीन, वो बकरुद्दीन जो केवल बक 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 करता है, नाम का बैरिस्टर, लेकिन काम उसका केवल और केवल एक ही, ट्रांजिस्टर बनकर बजना। किसके लिए? एक विशेष समुदाय के लिए।
अरे तो किसी को भगाने का अधिकार कौन दिया आप लोगों को?
तो उनको भगाने का अधिकार किसने दिया था बताइए ना? कश्मीर से किस संविधान के अधिकार से कश्मीर के पंडितों को भगाया गया? किस संविधान के अधिकार से बंग-, बंगाल के अंदर हमारे हिंदुओं को प्रताड़ित किया गया, मारा गया? किस संविधान की बात कर रहे हो? ये सरिया मानने वाले जो सरिया की बात करते हैं वो संविधान पे चल सकते हैं? आज भारत के अंदर अगर संविधान है तो केवल भगवाधारियों की वजह से। ये तो कब का संविधान को सरिया में बदलने के लिए तैयार घूम रहे हैं। आप लगता है पीएफआई को नहीं अभी तक पढ़े हैं, बिहार में ही एजेंडा खुला था पीएफआई का। क्या था वो गजवाए हिंद? जो गजवाए हिंद के सपने देख रहे हो, भारत को खत्म करने के सपने देख रहे हो, ऐसे लोगों को बाहर निकालने का कार्य जो उत्तराखंड ने किया है वो ऐतिहासिक है और ऐतिहासिक रहेगा।
कैसे ऐतिहासिक उसको मान रहे हैं आप?
क्यों नहीं ऐतिहासिक होगा? जब भारत का बंटवारा ऐतिहासिक हो सकता है ना, भारत के बंटवारे के समय नरसंहार अगर ऐतिहासिक हो सकता है, किसकी नजर में? उनकी। नारा दिया था इन्होंने और उन नारों को याद करते हैं। इन्होंने नारा दिया था, हंस के लिया पाकिस्तान लड़के लेंगे हिंदुस्तान, तुम्हारे बाप में किसी में दम हो तो आ जाओ, लड़के देख लेना एक बार कि हिंदुस्तान के शेर खड़े हैं। ये वो शेर खड़े हैं, तुम्हारे कितने मुगल और कितनों की कब्र खोद दी, हम उनके वंशज खड़े हैं यहाँ पर। और ये मजारे जो बनाई गई थी, देवभूमि है हमारी उत्तराखंड, और देवभूमि में अगर ये लोग मजारे बनाकर इस्लाम को बढ़ाने का कार्य कर रहे हैं, बर्दाश्त नहीं किया जाएगा बिल्कुल भी, क्योंकि कांग्रेस की सरकार के समय पर इनको पूरी पूर्ण आजादी और छूट दी गई, जहां मर्जी मुर्दा लौटाओ और जहां मर्जी चादर चढ़ाओ।